Hello and welcome to MR classes guys so आज की इस वीडियो पे हम लोग देखेंगे क्या? देखो जो क्वेश्चन दिख रहा है इंटीग्रल्स का, ठीक है? तो find the following integrals is of this type and this type ठीक है? तो देखो यार, ये कैसे करते हैं? तो यहाँ पर देखो ये इंटीग्रेशन ओवर क्या है? X प्लस टू डिनोमीटर में क्या है? Two x square plus six x plus five d x ठीक है? तो ये तुम्हारा ऊपर में क्या एक लीनियर पोलिनोमियल है और नीचे में क्वाड्रेटिक पोलिनोमियल है तो एक स्पेशल टाइप का है, ठीक है? तो अगर इस टाइप का आता है ना, हम लोग क्या करते हैं? हम लोग न्यूमरेटर को चेंज करते हैं। और कैसे करते हैं मैं बता रहा हूँ, सुनो। यहाँ पे तुम क्या करोगे? X plus two is equals to some constant a फिर क्या होगा? डेरिवेटिव ऑफ़ डिनोमिनेटर ठीक है? D by d x of denominator क्या है मेरा? Two x square plus six x plus five and plus some other constant let it be b okay so अब देखो यहाँ पे तुम्हारा क्या है? X plus two is equals to क्या हो जाएगा? ए इंटू इसका डेरिवेटिव करो, इसका डेरिवेटिव करो क्या हो जाएगा तुम्हारा? Four x plus six and plus b ठीक है? इसको मल्टीप्लाई कर दो and compare the coefficient okay तो यहाँ पर तुम्हारा क्या हो जाएगा? A four x plus six a plus b तो तुम देख सकते हो कि यहाँ पर तुम्हारा एक्स का कोफिशिएंट क्या है ये, और ये तुम्हारा कांस्टेंट टर्म है। यहाँ पे भी एक्स का कोफिशिएंट देखना है ना कांस्टेंट टर्म देखना। तो इसलिए बोलो on comparing on comparing the coefficient ठीक है? कोएफिशिएंट्स we get हम लोगों को क्या मिला? हम लोगों को क्या मिला? देखो, ध्यान से देखो, दिख रहा है ना स्क्रीन पे? ओके सो यहाँ पे देखो क्या है, अब कंपेयर कर रहा हूँ कोफिशिएंट मतलब एक्स का कोफिशिएंट क्या है? फोर ए या तुम ए फोर या फोर ए बोल सकते हो, यहाँ पे एक्स का कोफिशिएंट क्या है? वन है तो मैं इसको one is equals to four a बोलता हूँ, ठीक है? और यहाँ से मैं ए का वैल्यू निकाल दिया क्या? मेरा वन बाई फोर तो यहाँ से ए का वैल्यू निकल गया। हमें ए एंड बी का वैल्यू फाइंड करना है, ठीक है? अब हम लोग क्या करेंगे? तो कांस्टेंट हम यहाँ पे कांस्टेंट हम क्या है? ये है, और यहाँ पर ये है तो यहाँ पर टू is equals क्या आ जाएगा? सिक्स ए प्लस बी और ए का वैल्यू हम लोग पहले मिल चुका है तो हम लोग ए का वैल्यू यहाँ पुट कर देते हैं तो यहाँ पे क्या हो जाएगा तुम्हारा six into one by four plus b okay तो इसको काट सकते हो two two the four two three six ठीक है? अब यहाँ से बी को अकेले छोड़ दो मतलब क्या हो जाएगा? B equal to two minus three by two मतलब थ्री बाई टू को मैं इधर भेज दिया, ठीक है? तो यह है क्या? One by two four minus three one by two ठीक है? तो बी का वैल्यू क्या आ गया हमारे पास? B equal to one by two okay अब देखो अब क्या करना है, सुनो, अब हम लोग को क्या इसका इंटीग्रेशन ढूंढना था, ठीक है ना? हमें क्या करना था? इसका इंटीग्रेशन ढूंढना था और हम लोग न्यूमरेटर को चेंज किया था, देख सकते हो तुम लोग कि हम लोग न्यूमरेटर को क्या लेते हैं? अगर तुम क्वेश्चन का न्यूमरेटर को देखोगे तो एक्स प्लस टू था, और तुम यहाँ पर देख रहे हो कि मैं एक्स प्लस टू को चेंज कर रहा हूँ, कैसे कर रहा हूँ? ऐसे कर रहा हूँ, ठीक है? तो यहाँ पर तुम देख सकते हो ये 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 हम लोग पुट करेंगे, ठीक है, न्यूमरेटर में। बहुत इंपॉर्टेंट ये चीज़ ध्यान से देखना, ठीक है? अब देखो मैं क्या कर रहा हूँ, ध्यान से एक बार देख लो, ठीक है? जैसे मेरा क्या है, ये किसका ढूंढना है? एक्स प्लस टू डिनोमिनेटर में क्या है? Two x square plus six x plus five d x, ठीक है, ये ढूंढना है। और मैं तुम्हें क्या बताया कि एक्स प्लस टू का वैल्यू क्या निकाला हूँ मैं? एक्स प्लस टू का वैल्यू क्या है मेरा? A into four plus x four x plus six plus b ना। तो और ए एंड बी का वैल्यू हम लोगों को मिल चुका है, तो तुम देख सकते हो कि यहाँ पर मैं कैसे हो गया, मेरा इंटीग्रेशन चेंज कैसे हो गया। एक्स प्लस टू की जगह मैं क्या पुट कर रहा हूँ? ए मतलब अभी के लिए चलो तुम स्टार्टिंग है इसीलिए मैं अभी पूरा एज it is लिख दे रहा हूँ, वरना मैं डायरेक्टली ए बी का वैल्यू पुट कर दिया, ठीक है। ये मैं क्या किया, एक्स प्लस टू का वैल्यू पुट किया, देख सकते हो यहाँ पे whole by two x square plus six x plus five, ठीक है, integration d x ठीक है। अब ए एंड बी का वैल्यू सेपरेट दे दो। अब ए एंड ए का वैल्यू क्या है मेरा? One by four one by four put किया, ठीक है। ये हो जाएगा four x plus six and plus b का वैल्यू क्या है मेरा? वन बाई टू ओके और ये मेरा इंटीग्रेशन ये हो जाएगा two x square plus six x अच्छा दिख नहीं रहा है क्या? Two x square plus six x plus five ठीक है? ये डी एक्स अब तुम देख सकते हो ये a plus b by c मतलब तुम्हें अगर a plus b by c होता है तो हम लोग क्या करते हैं? A by c plus b by c करते हैं ना मतलब दोनों को देते हैं सी इसको भी देते हैं, इसको भी देते हैं। सिमिलरली ये डिनोमिनेटर जो है, इसको भी दूँगा, देखो यहाँ ये दोनों बीच में प्लस है, ठीक है? ये दोनों सेपरेटेड है प्लस से। तो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं यहाँ पर ये हो जाएगा वन बाई फोर तुम्हारा फोर एक्स प्लस सिक्स चलो ठीक है, फ़िलहाल के लिए मैं अभी बाहर रख देता हूँ। और ये जाएगा two x square plus six x plus five. बोलने का मतलब ये है कि मैं क्या किया, मैं इसको दे दिया ये डिनोमिनेटर, अभी इसको दूँगा, ठीक है। तो ये वन बाई फोर को मैं बाहर रख दिया, ठीक है। यहाँ पर बीच में प्लस है तो प्लस वन बाई टू, और यहाँ पर तुम्हारे वन बाई टू को मैं बाहर निकाल दिया, ऊपर में डी एक्स बचा, ठीक है, कुछ भी नहीं है। यहाँ पर देख सकते हो वन बाई टू अगर बाहर निकल गया तो ऊपर में डी एक्स है, तुम देख सकते हो, ठीक है। सिक्स एक्स प्लस फाइव, या तुम यहाँ वन बाई टू रख दो, कोई मैटर नहीं करता है, मैं पहले ही निकाल दिया, ठीक है। अब तुम क्या करो, सुनो, अब तुम क्या करो, सी बहुत ही दिख रहा है ना ये चीज़, चलो ठीक है बढ़िया। अब देखो अब क्या करना है पता है, इसको I one मान लो, ये पूरा को I one मान लो, ये पूरा को यहाँ से यहाँ तक को, और ये पूरा को तुम आई टू मान लो और अलग अलग सॉल्व कर दो, क्योंकि अब यहाँ से देखो दोनों का वे अलग हो जाएगा, ठीक है। इसको I one इसको आई टू मान रहा हूँ मैं। अब मैं पहले I one को सॉल्व करूँगा, ठीक है। अब I one क्या है मेरा, देखो मैं बता रहा हूँ, सुनो ध्यान से, नेक्स्ट पेज में आते हैं ना, रुको नेक्स्ट पेज में आते हैं। अब देखो जैसे कि मेरे पास I one, अब देखो मेरे पास I one क्या है, तुम लोग यहाँ से देख सकते हो I one क्या है, ठीक है। थोड़ा सा रुक जाओ, मैं लिख देता हूँ I one क्या है। देखो I one है मेरा वन बाई फोर बाहर था, and four x plus six whole by two x square plus six x plus five, ठीक है, ये मेरा I one है, ठीक है, होल इंटू डी एक्स। अब देखो ये I one है ना, अब तुम अगर नीचे वाला टी ले लेते हो तो ऊपर वाला आ जा रहा है, मतलब अगर मैं two x square plus six x plus five को अगर मैं टी ले लूँ तो इसका डेरिवेटिव क्या आता है, देखो फोर एक्स प्लस सिक्स ये जाएगा d t by d x. अब यहाँ से डी एक्स का वैल्यू निकालो, डी एक्स क्या हो जाएगा मेरा, d t by four x plus six, ठीक है। अब क्या करो, देखो I one कैसे चेंज हो गया मेरा, वन बाई फोर ऊपर वाला फोर एक्स प्लस सिक्स, नीचे वाला को मैं क्या लिया था, टी लिया था, तो टी डाल देता हूँ, और मेरा डी एक्स का वैल्यू क्या निकला यहाँ से देखते हो, d t by four x plus six, ठीक है। अब तुम यहाँ पे काट दो, four x plus six, four x plus cut गया, एंड वन बाई फोर आ जाएगा वन बाई टी d t इसका आंसर क्या आ गया? One by four log mod t plus c one sum और यहाँ पर तुम्हारा क्या लॉग टी का वैल्यू क्या रिप्लेस कर दो कि हम लोग क्वेश्चन एक्स के फॉर्म में है, हम तो सब्सटीट्यूट करते हैं ना टी तो हम लोग एक्स के फॉर्म में आंसर भी चाहिए। तो टी का वैल्यू क्या था मेरा? Two x square plus six x plus five plus c one तो ये हो गया मेरा I one का आंसर, ठीक है? अब ऐसे करके मैं आई टू का आंसर निकालूँगा और फिर मैं फाइनल आंसर निकल जाएगा, ठीक है? देखो फाइनल आंसर कैसे निकल रहा है? हमारा जो अगर मैं ये क्वेश्चन था ना, इसको हम ऐसे अगर सॉल्व किए, ऐसे सॉल्व किए, हम लोग को आया ये कि हाँ हम लोग को जो इसका आंसर है ये दो पार्ट में निकला। अगर ये दोनों का आंसर निकाल के यहाँ पर पुट कर दूँ तो मेरा फाइनल आंसर निकल जाएगा, ठीक है? तो मैं इसको पूरा को क्या करता हूँ, इक्वेशन वन मान लेता हूँ, ठीक है? और इसको मेरा जो आया आंसर इसको इक्वेशन टू मानता हूँ, ठीक है? अब अब देखो, अब मैं आई टू सॉल्व करूँगा। आई टू कैसे सॉल्व करूँगा, ध्यान से देखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। आई टू बहुत इंपॉर्टेंट है सॉल्व करना। ये एक टाइप का है, अगर तुम देखोगे ना ये अपना एक टाइप है, ठीक है? तो ये आई टू मेरा क्या है, I two d x by two x square plus six x plus five, ठीक है, ये है। अब देखो इसको सॉल्व करने का तरीका है, पहले क्या करो, ध्यान से सुनो, मैं जो बोल रहा हूँ यहाँ पर प्रोसीजर बता रहा हूँ कैसे करते हैं इस टाइप के क्वेश्चन को, ठीक है? ये वन बाई टू, अब ये पता है ये एक्स स्क्वायर को ना तुम्हें क्या करना, प्लस वन करना है कोफिशिएंट को। तो तुम्हारे पास दो ऑप्शन रहता है, तो तुम टू को कॉमन ले लो या तुम दोनों से यहाँ भी वन बाई टू कर दो, यहाँ भी वन बाई टू कर दो, तो बात सेम ही है, ठीक है ना। तो मैं क्या कर रहा हूँ, चलो अभी फिलहाल के लिए मैं एक काम करता हूँ, टू कॉमन ले लेता हूँ, ठीक है। मैं क्या किया, टू यहाँ से कॉमन लिया, क्यों लिया कॉमन, क्योंकि एक्स स्क्वायर कोफिशिएंट वन करना है, अभी टू है ना। तो जैसे मैं टू कॉमन लिया, ब्रैकेट डाला, यहाँ पे क्या है एक्स स्क्वायर, ठीक है, यहाँ से भी टू कॉमन जाएगा तो थ्री एक्स बचेगा। अब देख लो यहाँ पर ना तुम्हारा है ही नहीं, टू का फैक्टर भी नहीं, जैसे सिक्स था ना टू का फैक्टर, टू का मल्टीपल था ना सिक्स, बट यहाँ पर फाइव तो नहीं है, तो इसलिए हम लोग फाइव बाई टू करोगे, ठीक है। अब तुम्हें अगर डाउट है तो तुम क्या करो, इसको मल्टीप्लाई कर दो टू को, तो ये आ जाएगा वापस, ठीक है। तो अब क्या करना है, तो ये टू को तुम बाहर ले सकते हो, तो तुम्हारा आ जाएगा क्या वन बाई फोर, ये जाएगा डी एक्स, इसको लिख देते हैं एक बार, x square plus three x plus five by two. अब इसके बाद क्या करना पता है, यहाँ पर ना कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड लगाना है। यहाँ पे क्या लगाना है, कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड, ठीक है। और कैसे लगाते हैं उसके लिए मैं टेक्निक बता रहा हूँ या तरीका बता रहा हूँ, बोल सकते हो, ठीक है। देखो यहाँ पे दो होता है, x square plus two x y plus y square. अगर ये है तो हम लोग क्या लिखते हैं इसको, हम लोग एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर लिखते हैं, and x square minus two x y plus y square अगर हो तो हम लोग क्या लिखते हैं, एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर लिखते हैं, ठीक है। तो हम लोग को भी यहाँ पे भी क्या करना पड़ता है, इधर इस फॉर्म में बनाना पड़ता है या इस फॉर्म में बनाना पड़ता है, उसके बाद ये ले लेते हैं, ये ले लेते हैं, ठीक है, कोई भी एक टाइप। तो यहाँ पर देख सकते हो कि तुम्हारा क्या बीच में एक्स कोफिशिएंट जो होता है, ठीक है ना, यहाँ पर जो टू के साथ जो साइन होता है वो होता है एक्स प्लस, जैसे यहाँ पर प्लस टू एक्स वाई है इसलिए प्लस रहा वाई स्क्वायर, ठीक है, क्लियर है ना। जैसे यहाँ माइनस इसलिए एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर, ये चीज़ पता है तुमको। अब इसको हम लोग कैसे करेंगे तो मैं बता रहा हूँ, ध्यान से सुनना। अब देखो यहाँ वन बाई फोर, ठीक है। अब देखो तुम्हारा क्या है, ये डी एक्स होल बाई, अब तुम्हारा क्या आ जाएगा एक्स का होल स्क्वायर ए स्क्वायर, ठीक है ना। देखो यहाँ पर ए स्क्वायर ए स्क्वायर हाँ सो यहाँ पे देखो ये एक्स का स्क्वायर हुआ, ठीक है। अब मेरा क्या आता है, देखो प्लस टू ऑलरेडी रहता है, प्लस टू ऑलरेडी रहता है, ये एक्स कहाँ से आता है, यहाँ से आता है, मतलब एक्स तो यहाँ पे एक्स है, एक्स ही है, एक्स। अब हमें वाई ऐसा सिलेक्ट करना है कि अगर मैं मल्टीप्लाई करूँ तो वो ये ये बीच वाला बने, ठीक है। मैं वाई ऐसा सिलेक्ट करूँगा कि मैं अगर मल्टीप्लाई करूँ ना पूरा को ये इसको, तो मेरा थ्री एक्स बने। तो देखो टू का तो रिक्वायरमेंट नहीं है और हमें थ्री चाहिए, एक्स तो ऑलरेडी आ गया है, देखो एक्स, तो मैं क्या कहूँ थ्री मल्टीप्लाई किया, ठीक है। अब टू का रिक्वायरमेंट नहीं है तो मैंने बाई टू कर दिया, मतलब वाई क्या हो गया मेरा, वाई क्या हो गया मेरा थ्री बाई टू। अब क्या करते हैं देखो प्लस टू एक्स वाई हो गया, plus two x y, y तो मिल गया थ्री बाई टू, अब प्लस वाई स्क्वायर, मतलब ये तुम्हारा क्या हो गया प्लस थ्री बाई टू का होल स्क्वायर। देखो ये चीज़ दिया हुआ नहीं, देखिए हम लोग खुद से लाया है अपना रिक्वायरमेंट के हिसाब से। देखो यहाँ पर कहीं पे थ्री बाई टू नहीं था, मैं क्योंकि ये फॉर्मूला मैं इसलिए लाया, इसलिए मैं सब्ट्रैक्ट कर दे रहा हूँ, खुद से लाया हूँ ना, तो सब्ट्रैक्ट कर दिया तो इसका कोई ये नहीं रहा, कुछ चेंज नहीं किया। और क्या लास्ट में देखो क्या है plus five by two, clear है। ध्यान से देख लो, मैं जो बोला हूँ उसको ध्यान से सुनना, मैं क्या बोला हूँ, क्लियर है। अब तुम यहाँ से यहाँ तक देखोगे तो ये फॉर्मूला आ गया A square plus two A B plus B square, इस फॉर्म में है। देखो तो तुम्हारा ये किसका फॉर्मूला आ गया ये पार्ट, तो यहाँ तुम देख सकते हो वन बाई फोर, ये हो जाएगा क्या डी एक्स बाई, ये हो जाएगा क्या x plus three by two का होल स्क्वायर, यहाँ पर आ जाएगा minus nine by four plus five by two, ठीक है। अब उसके बाद क्या करना है पता है, ध्यान से देखना, ध्यान से सुनना, बहुत ईजी है एंड मतलब एक बार तरीका समझ जाओगे ना तो सारा कर पाओगे। वन बाई फोर, अब तुम देखो क्या है d x by x plus three by two का होल स्क्वायर। ये देखो यहाँ पर तुम जब भी इधर माइनस रहे ना, तुम एक काम करो सिंपली माइनस कॉमन ले लेना और फिर सॉल्व करना। तो यहाँ पर देखो माइनस कॉमन लिया और यहाँ पर क्या है एलसीएम फोर गया, फोर वन जब फोर मतलब नाइन, यहाँ पर देखो माइनस कॉमन लेती थी बीच में माइनस टू टू the four मतलब five to the ten, clear है। अब देखो इसके बाद क्या करेंगे, इसके बाद बताता हूँ क्या करेंगे, ठीक है। यहीं पे कर देता हूँ ना, that is equals to ये that implies बोल दो one by four integration d x by तुम्हारा क्या आ जाएगा, देखो x plus three by two का होल स्क्वायर, यहाँ पर आ जाएगा क्या देखो माइनस वन बाई फोर मतलब माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, plus one by four one by four. चलो अभी के लिए मैं वन बाई फोर लिख देता हूँ, तुम नेक्स्ट स्टेप में वन बाई टू का होल स्क्वायर लिख सकते हो, ठीक है। चीज़ क्लियर है ना, समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा बताओ। अब देखो नेक्स्ट क्या है हमारा, नेक्स्ट देखते हैं अब, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट। हाँ अब देखो अब नेक्स्ट क्या है तुम्हारा, अब मेरे पास क्या आ गया देखो फाइनल में यहाँ पर ये आ गया कि one by four d x by x plus three by two का whole square plus one by four था मेरे पास, ठीक है। तो इसको मैं लिख सकता हूँ one by four d x by x plus three by two का whole square plus one by two का होल स्क्वायर, ठीक है। अब तुम देख सकते हो ये किसका फॉर्मूला में आ गया, तुम्हें एक फॉर्मूला पता होगा कि one by x square plus a square, ठीक है, का इंटीग्रेशन डी एक्स, इसका फॉर्मूला तुमको अच्छे से पता है। हम्म तो क्या है यहाँ पे one by a tan inverse X by A plus C. तो अब देखो सिंपली है, अब देखो तुम्हें क्या करना पता है, यहाँ पर ना ए आ ये भी इस फॉर्म में है one by x square plus a square, ठीक है। तो ये पूरा को तुम एक्स मानोगे, ये पूरा को तुम ए मानोगे, ठीक है। अगर यहाँ पे एक्स का कोफिशिएंट वन है ना, तब ये पूरा को तुम एक्स मान सकते हो, ठीक है। बट एक्स का कोफिशिएंट कुछ भी होगा, टू एक्स या थ्री एक्स या एक्स स्क्वायर, तो तुम्हें वहाँ पर ये चीज़ नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो वो चीज़ तुम्हें फिर टी लेके करना पड़ेगा, समझ में आया। सिंस यहाँ एक्स का कोफिशिएंट वन है, इसलिए मैं ये पूरा को एक्स मान सकता हूँ, ठीक है। तो मेरा क्या आ जाएगा वन बाई, अब तो फॉर्मूला डाल दो यहाँ पे, अब फॉर्मूला चलो एक बार लिख देता हूँ मैं उसको, फिर यहाँ पे फॉर्मूला कंपेयर करके अपन डाल देंगे ना। तो ये मेरा ये था थ्री बाई टू का whole square plus one by two का होल स्क्वायर डी एक्स, ठीक है। इज इक्वल क्या है, मैं वन बाई ए, अब देखो ये वन बाई फोर ऑलरेडी है मेरे पास पहले से है। अब मेरा क्या देखो वन बाई ए, ए के जगह में कौन है वन बाई टू, तो one by one by two, ठीक है, क्लियर है। अब तुम्हारा क्या वन बाई ए हो गया, tan inverse, tan inverse x कौन है मेरा x plus three by two, यहाँ पर x plus three by two by क्या ए, ए क्या है मेरा वन बाई टू, क्लियर है। ये हो जाएगा क्या प्लस सी या सी टू ले लो, ठीक है। यहाँ पर तुम्हारा क्या जाएगा वन बाई फोर, ये देखो ये टू पर चला जाएगा, तो यहाँ पर टू आया, अब मल्टीप्लाई कर सकते हो एक साथ, ठीक है। तो टेन इनवर्स, अब देखो यहाँ पर टू को ये एलसीएम लिया ऊपर में, तो तुम्हारा क्या जाएगा टू एक्स प्लस थ्री, ठीक है, होल बाई, अब तुम देख सकते हो यहाँ पर वन बाई टू है ना, तो इसका टू इसका टू काट दिया मैं, तो वाई बाई वन, ठीक है। यहाँ पर जो डिनोमिनेटर में टू आता है, यहाँ पर जो डिनोमिनेटर में टू है, दो दोनों कट गया, तो ये हो गया। और एक तो तुम्हारा यहाँ भी काट सकते हो, ये प्लस सी टू लिख दो ना, यहाँ पर आ जाएगा फाइनल आंसर क्या आ जाएगा one by two tan inverse two x plus three plus C two. तो ये मेरा आई टू का आंसर निकला, ठीक है। अब देखो I one का आंसर हमारा वो था, इसको इक्वेशन थ्री लो, ठीक है। तो so putting two and three in one, मैं लिख नहीं रहा है क्या, अच्छा इधर देखो, so putting two and three in one we get, अब तुम देख सकते हो मेरा वन क्या था, अगर मैं तुमको दिखाऊं तो मेरा ये था I one, ठीक है। तुम देख सकते हो कि ये क्या था मेरा, ये अगर तुम देखो तो ये I one है और ये आई टू है, ये I one का भी आंसर निकाल दिया, आई टू का भी आंसर निकाल दिया, तो ये मेरा आई है, ठीक है। तो मतलब फाइनल आंसर ये निकल जाएगा, चीज़ क्लियर है। तो तुम यहाँ पर मेरा आंसर क्या आ जाएगा, I is equals to I one plus I two, ठीक है। I one क्या है मेरा बताओ, I one का आंसर मैं तुमको जैसे बताऊँ तो देख सकते हो यहाँ पे I one का आंसर, ठीक है, वन बाई फोर ये वाला। तो यहाँ पर तो मैं लिख देता हूँ one by four log mod two x square plus six x plus five plus C one plus, अब आई टू का वैल्यू यहाँ से देख सकते हो क्या है ये, ये पार्ट, ठीक है। तो आ जाएगा one by two tan inverse bracket डाल देना एंगल है ना, two x plus three plus C two. तो आप C one and C two दोनों कांस्टेंट है, तो तुम इसको एक कांस्टेंट ट्रीट कर लो। तो यहाँ पर वन बाई फोर लॉग यहाँ तक छोड़ दोगे तो भी सही है, ठीक है, मतलब ये इसके लिखने के बाद मैं जो लिख रहा हूँ, ठीक है। अब प्लस ये लिख देता हूँ one by two tan inverse two x plus three और plus C one and C two को सी लिया, मतलब सी इक्वल क्या है Where c equal c one plus c two ठीक है? तो ये आई ठीक है, ये ये हो गया तुम्हारा फाइनल आंसर।